नमस्कार दोस्तों मेरा नाम रहतास निमी है आप सभी का स्वागत हमारे यूटूब चैनल निमीजिनेट प्रोपे दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं टाइप ओफ वेरियेवल इन रिसर्च यानि की अनुसंधान के चर्क्या होते हैं और इसके कितने परकार है रिसर्च को अच्छे से जानने के लिए डोस्तों हमे वेरियेवल के वारे में पता होना बहुत ज्यादा जरूरी है चर्क का आपको नाम बहुत बार शुनने को मिलेगा तो इनके वारे में आज हम जानेंगे अच्छे तरीकर से दोस्तों अगर आप चाहें तो हमारा paid coach भी जोइन कर सकते हैं इसके अंदर हम आपको बहुत अच्छे तरीति से study करवाएंगे नमबर एक पे दोस्तों हम आपको all 10 unit study notes देंगे new updated slaves के इंशार plus में सब्तमबर 2020 में जो question आये हैं उसके इंशार हमने ये notes त्यार की है इसके साथ साथ दोस्तों हम आपको all 10 unit के videos देंगे add free videos आपको मिलने वाली है इसके साथ साथ number 3 पे दोस्तों हम आपको 2012 से लेके December 2019 तक सभी shift के question paper Hindi English में with answer की आपको मिलने वाले है इसके साथ साथ दोस्तों हम आपको 2012 से लेके December 2019 तक teaching के question अलग देंगे research के अलग देंगे communication के अलग देंगे इस तरह से सभी unit के question आपको अलग-अलग मिलेंगे इसके साथ साथ दोस्तों हम आपको most repeated होने वाले question के वाले में प्लस में आपको notes भी देंगे इसके साथ साथ दोस्तों फरी में हम आपको 2012 से लेके December 2019 तक old year question paper second भी देंगे with answer की और इसके साथ साथ दोस्तों हम आपका live mock test लेंगे YouTube पे तो दोस्तों अगर आपको एक course जोइन करना है can effect or change the result of study यानि की variable कुछ भी चीज हो सकती है जो study के result को change करे every study has variable as these are needed in order to understand difference यानि की study के अंदर चर्का होना बहुत ज्यादा जरूरी है ताकि हम उसके difference को समझ सके और अगर हम इसे असान भासा में समझे तो दोस्तों चर्व क्या होते हैं चर्व को हम किसी भी वस्तू घटना विचार इत्यादी से परभासित कर सकते हैं जिसकी कुछ मात्रा हो या फिर जिसका कोई गुण हो यानि कि दोस्तों चर्व कुछ भी हो सकता है जैसे भूकम फोकेया बिमारी होगी नमक होगया नियम गाड़ी इत्यादी जो भी चीज दोस्तों जो दूसरी घटना को परभावित करती हो किसी चीज को effect करती हो उसे हम क्या कहेंगे चर कहेंगे दोस्तों और इसके अंदर चर में क्या होता है दोस्तों चर या तो खुद प्रभावित होगा या फिर वो किशी दूसरी चीज़ को प्रभावित करेगा यह होता है इसके अंदर और चर के अंदर हम कुछ आपको अच्छे से समझ में अजएगा सबसे फिले हम बात करते हैं जैसेप हो गया है दोस्तों एर पॉलीशन बढ़ने से क्या होगा हमारी डीजिस बढ़ जाएईगी बीमार्या बड़ जाएगी आगे हम बात करते हैं जैसे कि मानकी ज्टूडेंट ज्यादा होएगा तो उसका score जो है वो effect करेगा कम ज्यादा उसका score होगा exam के अंदर आगे हम बात करते हैं दोस्तो global warming उससे क्या है दोस्तो हमारा temperature बढ़ जाएगा और eating ice cream ice cream खाने से क्या है दोस्तो बुखार हो सकता है तो यह हमारे कुछ example मैंने आपको बताए आगे हम बात करते हैं दोस्तो टाइप of variable देखी मुखी रूप से इसके अंदर जो variable उनके बारे में हम जानेंगे सबसे पहला है हमारे पास सवतंतर चर independent variable इस तरह के चर पूरी तरह से सवतंतर होते हैं इन पर किसी का कोई प्रभाव नहीं पड़ता बलकि यह किसी अन्य को प्रभावित करते हैं यह देखे दोस्तो इस तरह के चर होते हो बिलकुल सवतंतर होते हैं इनके उपर प्रभाव नहीं पड़ता बलकि यह दूसरी किसी चीज़ को effect करते हैं और इसके अंदर जो एक important चीज़ है जो हमें ध्यान रखना जरूरी है वो exam के अंदर भी आ चुकी है the variable that researcher change or the researcher think it will effect the dependent variable यानि कि सवतंतर चर्व होता है दोस्तों वो चीज़ होती है जिसकी मात्रा को researcher कम या ज्यादा कर शकता है और जो dependent variable को change करता है उसकी घटना को change करता है प्रभावित करता है इसको अच्छे से समझने के लिए मैं अभी आपको एक example दूँगा उससे आपको अच्छे से समझ में आ जाएगी और उससे पहले हम बात करते दोस्तों आसरित चर्व की बात करते हैं आसरित यह चर्व कुछ इस रहके होते हैं जिने हम नियंत्रित नहीं कर सकते बलकि यह किसी अन्य से प्रभावित होते हैं यह देखे दोस्तों income control नहीं कर सकते हैं यह किसी अन्य के दवरा प्रभावित होते हैं जैसे कि किसी व्यक्ति को बुखार हो गया तो बुखार की दवाई उस व्यक्ति को अच्छा कर सकती है यानि वो व्यक्ति को प्रभावित कर सकती है बुखार की दवाई क्या है दोस्तों वो हमारी independent variable है और बुखार क्या है वो dependent है किसके उपर है दवाई के उपर है अगर व्यक्ति को अच्छी दबाई देंगे तो वेक्ती बहुत जल्दी ठीक हो जाएगा और इसके अंदर देखें दोस्तों the variable that is affected by the change in independent variable यानि कि ऐसा variable जो independent variable में change करने की कार्ण change होता है उसको हम क्या कहते हैं उसको हम कहते हैं independent variable कहते हैं अभी मैं आपको एक बहुत ही जवर्दस्त example देने वाला हूँ जिससे आप अच्छे से समझ जाएंगे अब देखें दोस्तों जैसे हमारे पास यहाँ पर हमारे पास ही एक कैनी है जिसके अंदर हमने कुछ पाने डाला हुआ है और इसके नदर यह देखें एक्स एक्स नाम से कोई fertilizer है यानि कि कोई दवाई लेते हैं कुछ खाद ले लेते हैं हम ठीक है और यह जो दवाई है fertilizer है यह हमारा क्या independent variable है दोस्तों और यह जो पोधा है यह depend किसके उपर कर रहा है यह दवाई के उपर depend कर रहा है अब देखें अगर हम दवाई अच्छी दवाई डालेंगे तो पोधा के जल्दी पोधा बहुत जल्दी हमारा ग्रो हो तो यहां पर जो समझने वाली बात है दोस्तों वो यह है कि जो हमारा फर्टिलाइजर है यहां पर जिसकी मातरा को हम कम या ज्यादा कर रहे हैं तो वो क्या हो गया हमारा independent variable हो गया और इस fertilizer की वज़े से कम ज्यादा करने की वज़े से प आगे हम बात करते हैं दोस्तो हमारा है मध्य वर्ती चर इस तरह के चर को हम पूर्ण रूप से देख नहीं सकते लेकिन यह चर सवतंतर चर और आसृत चर के बीच सामिल होता है यह चर इन दोनों के वीच होने वाले संबंध के बारे में बताता है दोस्तों इस तरह के जो है उसके हम directly नहीं देख सकते लेकिन ये इन दोनों के बीच में होता है देखिए इसका एक example देता हूँ जिससे आपको और भी अच्छे से समझ में आ जाएगा आइस्क्रीम आइस्क्रीम बच्चे का समझ देखिए आइस्क्रीम और बच्चा स्कूल नहीं जा पाया इसके बीच में क्या है दोस्तों इसके बीच में है कि बुखार हो गया आइस्क्रीम खाने से बच्चे को बुखार हो गया बुखार हो गया वो हमारा क्या है दोस्तों interviewing variable है आगे हम बात करते हैं दोस्तों हमारे पास है moderate variable है moderate जैसा की नाम से पता चल रहा है दोस्तों यह variable सबतंतर चर और आसरित चर के बीच सम्मंदों को सुधारने का काम करता है यानि कि moderate करता है इनके relation को अब देखिए इसके इंदर में आपको एक example देता हूँ जैसे आपको और अच्छे से समझ में आजाएगा मानके चलते कि हमारे पास दो बच्चे हैं एक बच्चा दोनों बच्चे मानके चले पांच-पांच घंटे पढ़ते हैं दोनों बच्चे के तो 60% मार्ग साते हैं दूसरे बच्चे के 90% मार्ग साते हैं अब देखिए यहाँ पर सोचने वाली बातना है कि दोनों ने equal पढ़ा same study की लेकिन फिर वी एक बच्चे के 60% नमबर आए और दूसरे के 90% नमबर आए तो इसके बीच में जो moderate variable है दोस्तों वो होगा IQ level उनका moderate variable होगा देखिए हो सकता है किसी एक बच्चे का जिसके 60% आए उसका IQ level कम हूँ 90% जिसके नमबर आए उसका IQ level बहुत अच्छा हो सकता है तो इसके अंदर जो IQ level हो जाएगा हमारा moderate variable हो जाएगा आप इसको इस तरह से समझ सकते हैं आगे हम बात करते हैं दोस्तों नियंतरित चर, control variable यह हमारे लिए काफी important है दोस्तों क्योंकि इसमें से पहले काफी question आज चुके हैं दो तिन question आज के UGC net के इंदा है इसको समझते हैं इसका meaning क्या है और क्या मतलब है इसका आप चाहे तो दोस्तों यहाँ पे English Hindi दोनों में पढ़ सकते हैं यहाँ पे हमन देख सकते हैं और मैं आपको यहाँ पे बिल्कुल असान भासा में समझाने की कोशिस करूँगा देखी यह विज्यानिक प्रियोग में एक नियंतर्ण चर एक प्रायोगिक ततव है यानि कि यह हमारी experimental research के अंदर एक experiment के तोर पे काम आता है जो जांच के दोरान निरंतर औ रहता है और unchanged रहता है constant का मतलब होता है दोस्तों वो एक समान रहता उसके अंदर कोई changes नहीं आता उसकी मातरा में या किसी चीज्ज में भी कोई changes नहीं आता वो क्या होगा हमारा constant यानि कि एक समान रहना और unchanged यानि कि उसके अंदर कुछ भी change ना आना तो उसको हम क्या कहेंगे दो हमारा control variable होगा और इसको अच्छे से समझने के लिए एक बार फिर से वही example लेता हूँ मैं पहले वाला independent variable हमने देखा था independent variable क्या है हमारा X है X fertilizer है fertilizer हम इसके अंदर spray मान के चलते हैं ठीक है spray की मातरा को हमने कम जादा किया था यानि कि पहले हमने 10 ग्राम डाली फिर 200 ग्राम डाली उससे क्या हुआ कि हमारा पोधा कम जादा ग्रो हुआ ठीक है जो fertilizer है वो हमारा independent variable हो गया उसकी मातरा को कम जादा कर रहे है अब यहाँ पे समझने वाली बात है कि हमारे पास यहाँ पे control variable क्या है देखे control variable इसके अंदर पानी है दोस्तों पानी हमने एक लीटर ही एक लीटर था यानि कि पानी की अगर इसके अंदर बात करे तो वो हमारा क्या होगा दोस्तों control variable होगा यानि कि control variable जैसा कि हमने ऊपर भी बताये था आपको कि यह constant होता है unchanged होता है आप देख सकते यहाँ पे हमने पानी की मातरा को कम जादा नहीं किया पानी एक लीटर ही रखा हमने लेकिन experiment के दोरान हमने fertilizer की मातरा को कम जादा करके देखा उससे क्या effect हो रहा है तो उमीद करता हूँ आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा यहाँ से कि control variable का मतलब क्या होता है आगे हम बात करता है और इसके अंदर एक सीज ध्यान में रखना दोस्तों इसमें question आ जाता है यह सवतंतर चर्ट था आसरित चर्ट के बीच संबंद को परभावित करता है और अपने आप में कुछ भी बदलाओ नहीं होने देता ठीक है यह चीज आप ध्यान रखना और आगे हम बात करते हैं दोस्तों confounding variable की बात करते हैं extra variable that have a hidden effect on your experimental result यानि कि ऐसा variable जिसका hidden effect होता है हमारी study के उपर और जैसे इसके अंदर में आपको एक example देता हूँ मान के चलिए बच्चे ने ice cream खाई है और हो सकता है भगवान ना करें आने वाले time में उस बच्चे को कोई बड़ी विमारी हो जाए तो और वो हमें बाद में जाके पता चले और हम सोचे कि यह पता नी क्यों हो गई है तो यानि कि ऐसी चीज ऐसा variable जिसका hidden effect हो हमारी study के उपर हम क्या कहेंगे confounding variable कहेंगे दोस्तों आगे हम बात करते हैं latent variable देखे इस तरह के चर्को हम सीधे तोर पर नहीं देख सकते और ना ही इसको माप सकते लेकिन इसको हम दूसरे चर्पे होने वाले effect से जान सकते हैं इस जो बच्चा है वो भी intelligent हुआ तो इसका हम क्या देख सकते हैं वही माप का बच्चे पर effect तो पढ़ रहा है वही माप के intelligent होने से बच्चा भी intelligent है लेकिन हम यह नहीं देख सकते कि मा की intelligence बच्चे में कितनी है और बच्च जो बाप की intelligence बच्चे में कितनी है यह हम पता नही कर शकते हmost यह क्या हो गया दोस्तों हमारा लेंजन लेंड लेटेंट वैरीवल हो गया है आगे हम बात करते हुस्त वैरीवल वैरीवल यह मैंटीफेश्ट वैरीवल यह का रंग का हुआ तो हम पता कर सकते ना कि बच्चा काले रंग का किस वज़े से हुआ बाप की वज़े से हुआ है तो यहां पर क्या है हम सीधे तोर पे उसको देख सकते हैं और इसी तरीके से वह मैंने example दिया था उपर वाला की intelligence उसके अंदर भी हम इसको use कर सकते हैं यानि कि इसको सीधे direct तोड़ से इसको find out कर सकते हैं तो ये थे दोस्तों आज के हमारे most important type of variable मैं उमेद करता हूँ आप सभी को आज की वीडियो अच्छी लगी होगी दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को like कीजिए comment कीजिए share कीजिए और दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारे चैनल निमीजनेट परोग को subscribe नहीं किया है तो हमारे चैनल को subscribe कर लिजिए thank you दोस्तों दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को like कीजिए share कीजिए और दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को subscribe नहीं किया तो please हमारे चैनल को subscribe कीजिए और घंटी का बटन दबा के all option जरूर select कीजिए ताकि आप हमारी आने वाली वीडियोज को सानी से देख सके हैं